दोस्तों आज हम बात करेंगे नवरात्री की तथा इसमें उप्योग होने वाली दोस्तों पूजा सामगरी की शुरवात करते हैं नवरात्री के बारे में कुछ विसेज जानकारी के साथ नवरात्री हिंद्वों का एक प्रमुक पर्व है नवरात्री यानी नव विसेज रात्रियां नवरात्री मा सक्ति के नौ रुपों की उपासना का स्रिष्ट काल माना जाता है वैसे तो साल में चार बार नवरात्री आती है जिसमें चायत्र और सारद्य नवरात्री प्रमुख है बाकी दो नवरात्री गुप्त नवरात्री होती है जो माग महिने में और आसार महिने में आती है चैत्र नवरात्री का आरम भूली के बाद गर्मी के शुरुवात में होती है तथा सारदिय नवरात्री सरदी के प्रारम में आती है दोनों नवरात्री के बीच का अंतर छे महा का होता है नवरात्री के नौ दिनों में मा दुर्गा को परसन करने के लिए उनके नौ रूपों की पूजा अर्चना की जाती है हर दिन देवी की एक रूप की पूजा होती है जैसे पहले दिन शैल पुतरी, दूसरे दिन ब्रह्मचारिनी, तीसरे दिन चंद्रघंटा, चौथे दिन कुष्मांडा, पाच्वे दिन सकंद माता, छठे दिन कात्यायनी माता, सात्वे दिन काल रात्री, आठवे दिन महागौरी और नवे दिन यानि नवरात्री के आखरी दिन में मादुर्गा के सिद्धी दात्री रूप की पुजा होती है चैत्र नवरात्री पर नवे दिन को रामनवी की रूप में मनाया जाता है और सारद्य नवरात्री के नवे दिन को महा नव्मी की रुप में मनाया जाता है मित्रू यह तो बात हुई नवरात्री की अब बात करते हैं नवरात्री के पुज़ा में उपयोग में आने वाली पुजा सामगरी की आपके सुविदा है तो बोक्स्टु जोई लेकर आए है नवरात्री ओल इन वन पूजा कीट जिसमें माता का श्रिंगार भी सामिल है दोस्तों हमारा उद्देश है आप सभी सुरक्षित रहे तता घर पर रहकर ही सभी त्योहारों का सहज और आराम दायक तरीके से आनन्द ले इस कीट में दुर्गा पूजन करने के लिए सभी आवश्यक सामगरे सामिल है जो एक सम्पून पूजा के लिए यानि की नव दिन की पूजा के लिए पर्याप्त है इस कीट की मदद से आप अपने घर में सहज तरीके से पूजा कर सकते हैं आईए अब विस्तार से जानते हैं कि वॉक्स टु जोई नवरात्री पूजा कीट में कौन कौन सी सामगरे सामिल है ये देखें मा नव दुर्गा का फोटो चुन्दरी नवरात्री पूजन पूस्तक जिसमें मादुर्गा नवरात्री कथा सामिल होती है मादुर्गा 40 सामिल होती है और आरती भी सामिल होती है ये है गर्वत्ति, दिया और अगर्वत्ति स्टैन मॉली, जन्यो और इत्र हनी यानि मधू पंच दिपम तेल दिये में डालने के लिए गंगाजल, केसर बत्ती जिसे हम रूई की बत्ती भी कहते हैं लंबी बत्ती, अखंड जोद, कपास वस्तरमाला, गूड, छुहारा, खजूर और इसमें साथ किस्म के तिलक होते हैं जिसे हम कुनकुन यानि की रोली, गुलाल, हल्दी, चंदन पाउडर, अबीर, केसर चंदन और अक्षब के नाम से जानते हैं एक छोटी से पैकेट में पांच चीजों का समाविस होता है इसमें ये पांच चीजे हैं खोल के साथ बदाम, कमल गट्टा, सुपारी, लौंग, इलाईची और ये है कब दूप जौव, पीली सर्सो, नव धान्य, हल्दी के टुकडे, हवन सामगरी, उपले और माता का श्रिंगार माता का श्रिंगार में लाल चूडिया, सिंदूर, काजल, विंदी, महंदी, कंगी, रुमाल, चुंदरी, आईना, रबर बैंड, आभूशन और पूजा का लाल कपड़ा सामिल है तो कुल मिलाकर 40 से वे ज़्यादा वस्तवे आपको इस किट में मिलती है मित्रो, आज की वेस्त जिंदगी में यह बड़ा कठीन है कि पूजा की सभी सामगरी आप बाजार जाकर इकत्र करे तो बॉक्स्टू जोई आपके लिए नवरात्री के नव दिनों की पूजा के लिए संपुन सामगरी आपके घर तक पहुचाएंगे जिससे आपको बाजार की भीड़ में ना जाना पड़े नवरात्री के पावन परव पर सक्ति स्वरुपा मा दुर्गा आप सबको आसिरवाद दे कि आप स्वयम सक्ति का आभवान कर सके और सदेव सुखी और सम्रिद रहे मा दुर्गा आपको साप परिवार स्वस्त एवंग सुरक्षित रखे उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा कृप्या इस वीडियो को जरूर लाइक करे और शेर अवेश्य करे धन्यवाद को यह वीडियोर लाइक करे ने लेदा शेर्म स SM